हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। FREEDOM FROM HOSPITAL doctor Darbesh की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को HOSPITAL जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे डॉ दरबेश के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हाँ, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों, मैं डॉ दरबेश आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel FREEDOM FROM HOSPITAL में। दोस्तों, एक बात आपको बताना चाहता हूं, अगर आप URINE INFECTION से बचना चाहते हो तो सदा आप जागृत रहिए, तभी जाके आप ये मुसीबत से बच सकते हो और निकल पाओगे अगर आप रेगुलर इस पे अमल करोगे जो मैं आज आपको टिप्स देने वाला हूं। इसके साथ साथ आप URINE INFECTION को समझिए, यानी UTI PROBLEM क्यों होती है और होता है तो मेल हो या फीमेल हो, क्या क्या साइन एंड सिम्टम्स इसका आता है, नेचुरल तरीके से आप इससे कैसे बच सकते हो, उसके साथ साथ इसकी रेमेडीज क्या है, और अगर ये चीज़ें बढ़ जाती है, ज़्यादा क्रोनिक हो जाती है और क्या सिचुएशन बन सकता है और आपको कैसा रिस्क फैक्टर आ सकता है, इसके बारे में आज आपको मैं जानकारी दूंगा। URINE INFECTION या मूत्रमार्ग संक्रमण यूटीआई में बहुत सारी दोस्तों समस्या होती है। इसकी वजह से व्यक्ति को पेशाब में जलन भी होती है। मूत्रमार्ग संक्रमण का संबंध मूत्र तंत्र प्रणाली से होता है। इसी कारण इसका सही समय पर अगर इलाज नहीं होती है तो ये बड़ी घातक समस्या में कन्वर्ट हो जाता है। इसी से प्रोस्टेट कैंसर जैसे गंभीर बीमारी हो सकती है। ज़्यादातर लोगों को URINE INFECTION की पूरी जानकारी ना है, इसलिए इसकी इलाज भी ठीक से नहीं हो पाता है। तो आइए आज हम जानते हैं कैसे हम इससे बचें। किसी भी अन्य बीमारी के तरह मूत्रमार्ग संक्रमण के भी अपने कुछ लक्षण होते हैं जो इसके शुरू होने का संकेत देता है। इस प्रकार यदि कोई व्यक्ति इन लक्षणों पर विशेष तरीके से ध्यान दें तो समय रहते इसका रोकथाम कर सकता है। यदि किसी व्यक्ति को ये पांच छह लक्षण नजर आता है तो उसे सावधान हो जाना चाहिए कि उसके मूत्रमार्ग संक्रमित हो रही है। बार-बार पेशाब करने की इच्छा या फिर बार-बार पेशाब करने के लिए जाना, यह URINE INFECTION का प्रमुख लक्षण है जिसमें व्यक्ति को बार-बार पेशाब जाने की जरूरत पड़ती है। आमतौर पर ऐसा गंभीरता से नहीं लिया जाता, लेकिन ऐसा करना बहुत ही घातक सिद्ध होती है क्योंकि ये मूत्रमार्ग के संक्रमण का पहला साइन एंड सिम्टम्स होता है। कई बारी हालांकि डायबिटीज पेशेंट को भी बार-बार यूरिन पास करने को मन करता है, तो ये टेस्ट करा के आपको देख लेनी चाहिए कि आपका शुगर लेवल कितना है और आपका इन्फेक्शन है या नहीं है। यदि किसी व्यक्ति को पेशाब करते समय पेशाब में जलन होती है, यानी यूरिनरी ट्रैक में उसको जलन जैसे महसूस होती है, या फिर ऐसे लगता है कि जैसे कोई छुरी चल रही है, यानी कोई काट रहा है उस चीज़ को आरी से, ब्लेड से, इस तरीके से अगर फीलिंग्स होती है तो ये तुरंत उसकी जांच पड़ताल करनी चाहिए, यूरोलॉजिस्ट से मिलनी चाहिए, दिखानी चाहिए और उसी मुताबिक एक्शन लेनी चाहिए। सबसे बड़ी बात है, अगर यूरिन में खून आता है दोस्तों, अगर आपने देखते हो ड्रॉप ड्रॉप ब्लीडिंग हो रही है या फिर आपका लगातार ब्लीडिंग रहती है जब भी आप यूरिन पास करते हो, तो आप इसमें बिल्कुल देर ना करें। इसके साथ साथ पेट के निचले हिस्से में अगर आपको हमेशा दर्द होता है तो ये भी एक मूत्र मार्ग आपका संक्रमित हो रहा है, बल्कि आप जानो। इसके साथ साथ जो महिलाएं गर्भवती हालत में पहुंचती हैं उन्हें इन्फेक्शन होने की दोस्तों काफ़ी खतरा रहता है। खराब भोजन मूत्र मार्ग को संक्रमित भी कराता है दोस्तों, दूषित भोजन जिसे कहते हैं। गुर्दे में यानी किडनी में अगर पथरी होता है, URINE INFECTION इसकी वजह से भी होता है, क्योंकि वहाँ डैमेज होता है फिर उससे इन्फेक्टेड हो जाता है। Kidney Stone या गुर्दे की पथरी से पीड़ित जो लोग हैं अपना विशेष ध्यान रखनी चाहिए। रोग प्रतिरोधक क्षमता का कमजोरी होना वो भी एक मूत्र मार्ग संक्रमित होने का कारण बन सकता है। यदि किसी व्यक्ति का पेट खराब रहता है तो उससे URINE INFECTION की खतरा बढ़ जाती है ना, उसकी संभावना बढ़ जाती है। सभी लोगों को अपने पेट को साफ रखना चाहिए और उसके अंदर जो मल जमा हुआ है उसको बाहर निकालने के लिए प्रयास करनी चाहिए। कई सारा वीडियो इसमें मैं अपलोड किया हूँ, मेरी किताब में भी इसका पूरा जानकारी दिया हूँ। My health in my hand जो बुक है ये आप online Amazon से मंगा के उसको आज रेफरल किताब इस्तेमाल करिए, जिससे कि आप ACUPRESSURE का पॉइंट वगैरह दबा के या फिर AYURVEDIC HOME REMEDIES घर में करके इससे आपको निजात मिल सकती है। अक्सर के URINE INFECTION अगर हो जाता है तो डॉक्टर हमें एंटीबायोटिक देता है। अगर बार बार हमको इन्फेक्शन होता है और बार बार हम एंटीबायोटिक खाते हैं, फिर एक समय आता है जहाँ पे एंटीबायोटिक काम करना बंद कर देता है और वो सबसे ज़्यादा घातक होती है। मैं हमेशा आपको कहूँगा AYURVEDIC का इलाज कराइए, घरेलू नुस्खे जो आपको मैं बताता हूँ उसको अपनाइए, देखोगे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। जैसे कि अगर आपको किडनी वगैरह में स्टोन है तो आप पत्थर चट्टा जो पत्ता होता है उसका इस्तेमाल करिए। रोज़ सुबह एक दो पत्ते लेके धो के उसको अगर चबा के भी खा जाओगे तो आप 21 दिन के अंदर वो पत्थर आपकी धीरे धीरे निकल जाती है, क्योंकि यही पत्थर चट्टा पत्ते की काम है। ये वीडियो है उस पर आप देख लीजिए पत्थर चट्टा पत्ता कैसा होता है। इसको खाली पेट भी अगर आप चबा के खा लेते हो एक या दो, तो भी आपकी बात दोस्तों बन जाएगी। पहले स्टार्ट करिए एक से, फिर धीरे धीरे आप उसको दो भी कर सकते हो दोस्तों। उसके साथ साथ ACUPRESSURE का जो पॉइंट है, पॉइंट नंबर 18, पॉइंट नंबर 26 और उसके साथ साथ Prostate का जो पॉइंट है पॉइंट नंबर 11, ये कई यूरिन वीडियो में मैंने ऑलरेडी शेयर किया हूँ, मेरी किताब में भी इसका फोटो के साथ है। इसका आप फ़ायदा उठाएं। आज रेफरेंस उसको आप वीडियो को भी देखें और किताब भी मंगवा के उससे पॉइंट देख के आपको दबानी है। जब भी यूरिन पास करोगे तीनों चारों पॉइंट को आपको दबानी है तो आपको दोस्तों लाभ होगा। उसके साथ साथ इन्फेक्शन से बचने के लिए पॉइंट नंबर 16 का भी इस्तेमाल करिए। लिम्फेटिक सिस्टम को आप ठीक रखें और उसके साथ आप पेट को ठीक रखने के लिए पॉइंट नंबर 27 का इस्तेमाल करिए। और 19 नंबर 20 नंबर इंटेस्टाइन, आप खाना खाने के पहले थायराइड, लीवर और इंटेस्टाइन, 19 नंबर 20 नंबर इंटेस्टाइन के लिए, और आपका 23 नंबर हो गया लीवर के लिए, उसके साथ साथ आपका थायराइड के लिए 8 नंबर पॉइंट वगैरह आप दबाइए तो आपको दोस्तों लाभ होगा। गैस का पॉइंट हमेशा दबाते रहो जिससे आपका गैस निकल जाए पेट से। इसलिए डॉक्टर दरबेश गैस्ट्राइटिस की वीडियो, डॉक्टर दरबेश एसिडिटी की video, doctor Darbesh constipation video, doctor Darbesh पेट समस्या, यूरिन समस्या, यूटीआई, ऐसे वीडियो सर्च करो आपको मिल जाएगी, उसको देख के भी आप कर सकते हो। किताब सिर्फ आपका रेफरल ही यूज होनी चाहिए कि कहीं कोई डाउट हुआ फटाफट किताब देखे, फोटो देखे, फिर अपना वो पॉइंट को ढंग से दबाए, क्योंकि ACUPRESSURE तभी काम करेगा दोस्तों जब एक्यूरेसी के साथ आप काम करोगे उस पर। यूरिन का अगर समस्या बहुत पुराना होता है तो दोस्तों ये फिर जटिल समस्या हो जाती है, जैसे मैंने पहले भी बताया, इसलिए आप इसको बिल्कुल भी नज़रअंदाज ना करें। दो तीन टिप्स इसमें ऐड कर रहा हूं। एक हो गया हल्दी, आप हर रोज सुबह अगर इन्फेक्शन हुआ है या नहीं हुआ है, सुबह आपको 5 ग्राम, 7 ग्राम, 10 ग्राम के आसपास हल्दी खा के एक ग्लास दो ग्लास पानी जरूर पीना चाहिए। इससे हर तरह का इन्फेक्शन से आप बचोगे, इंक्लूडिंग कैंसर। नंबर 2 हो गया, अगर आपको यूटीआई की समस्या हो गई है तो आपको क्या करनी चाहिए ना, आपका जो फिटकिरी होती है, जो आप सेविंग वगैरह के बाद लोगों ने गाल वगैरह में लगाते हैं, तो वैसे फिटकिरी को 2 मिनट के लिए पानी में, 2 गिलास पानी में डाल दें, फिर फिटकिरी को बाहर निकाल लें, वो पानी को 2-4 बार करके आप पी लें, तो आप देखोगे आपका इन्फेक्शन खत्म हो जाएगी, क्योंकि उसमें एंटीसेप्टिक गुण होती है। जब वो यूरिन पास करोगे तो वो आपका जहाँ जहाँ समस्या है उसको हील होने में दोस्तों हेल्प करेगा। यही काम हल्दी करती है, यही काम आपका फिटकिरी भी करता है। इसके साथ साथ पर्याप्त मात्रा में दोस्तों पानी पियो। अगर आपको इन्फेक्शन बार बार होती है ना, हर आधे घंटे में 45 मिनट में एक डेढ़ गिलास आपको पानी पीनी चाहिए। इसके साथ साथ नारियल का पानी, नारियल का पानी दोस्तों URINE INFECTION से तुरंत राहत दिलाता है। और उसके साथ साथ अनार का जूस दोस्तों पियो। अनार को चबा के भी खा सकते हो, अनार का जूस भी पी सकते हो। दिन में 2 बार 3 बार अनार का जूस पी लो, एक बार कभी नारियल का पानी पी लो, और हर घंटे एक एक गिलास पानी पीते रहो दोस्तों, आप इससे 100% बच सकते हो। कहीं भी टॉयलेट जाते हो बाहर, पूरा ध्यान रखो, अपने साथ में एक छोटा सा डेटल वगैरह का शीशी रख लें, उसको आप जहाँ भी यूरिन पास करते हो उसके पहले 1-2 ड्रॉप 4 ड्रॉप डाल दो, जिससे कि आप यूरिन पास करोगे तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। जिनको समस्या है वो ध्यान रखें, जिनको समस्या नहीं है दोस्तों वो भी ध्यान रखें। इस बारे में भी मैंने वीडियो ऑलरेडी डाल रखा हूँ कि हम ट्रेन वगैरह में जाते हैं या कोई ऑफिस वगैरह पे जाते हैं, वहाँ पे जो जनरल टॉयलेट पे चले जाते हैं जहाँ सारा पब्लिक टॉयलेट होता है, तो वहाँ पे इन्फेक्शन का दोस्तों खतरा हो जाता है। इसके साथ साथ दोस्तों और एक दो चीज़ें आपको बताना चाहूँगा कि जो लोग मास्टरबेशन करने की आदत है, मेल हो फीमेल हो, उससे डैमेज होती है, उसके अंदरूनी डैमेज हो जाती है, तो उससे दोस्तों बचो। जितना बचोगे उतना डैमेज कंट्रोल होगा। और जो डैमेज हो गया है उसको आप हल्दी खाकर और आपका फिटकिरी का पानी वगैरह पीकर इसको आप ठीक बिल्कुल कर सकते हो। इसके साथ साथ आप आंवले का जूस, आंवले का जूस अगर पियोगे उससे आपको लाभ होगी। हर रोज आप अराउंड फाइव टू टेन एम एल आंवला का जूस और तुम्हारा पानी मिला लिए और उसको आप पी लो, इससे भी आपका विटामिन सी आपके शरीर में पर्याप्त आएगा, रोग प्रतिरोधक क्षमता होगा, आपको एंटीबायोटिक लेने की जरूरत नहीं है। लौकी का जूस भी एक बहुत ही दोस्तों कारगर चीज़ है। लौकी का जूस अगर पियोगे पेट भी साफ रहेगा और आपको हर तरह की बीमारी से दोस्तों आप बचोगे। लीवर अच्छा काम करेगा, हाजमा अच्छा होगा और यूरिन वगैरह भी दोस्तों बढ़िया होगा। साफ अगर यूरिन होता रहेगा बिना दर्द के तो दोस्तों आपका सेहत भी अच्छा रहेगा। तो ये सब चीज़ों पे ध्यान दें, वॉक वगैरह करें, ब्रीदिंग वगैरह करें, clapping therapy वगैरह करो, पॉइंट वगैरह हमेशा हर बार जितने बार भी आप यूरिन पास करने जाते हो, आप जितने बार भी स्टूल पास करने जाते हो, आप अगर कमोड वगैरह में बैठे हो अपना पॉइंट दबाओ, हर पॉइंट जितना आपको मैं नॉलेज देता हूँ सारा पॉइंट को आप दबाओ, यूरिन पास करते रहो, स्टूल पास करते रहो। इससे क्या होगा ना, पेट भी साफ रहेगा और आपका यूरिनरी जो ट्रैक है, जो किडनी है, जो सिस्टम है, वो बिल्कुल दोस्तों दुरुस्त रहेगा। आखिर में जो मैं आपको सलाह देना चाहूँगा वो है दोस्तों, जो आपका गुप्त अंग है दोस्तों उसको आपको साफ रखनी चाहिए। मेल हो फीमेल हो, मूत्र मार्ग को जरूर आप साफ करें। मुझे इस मामले में मुस्लिम लोगों का जो इस्लामिक सिस्टम है बहुत ही बढ़िया लगता है। उन्होंने साफ सफाई पे बड़ा ध्यान दिए हैं कि आप पानी का उन्होंने कहें कि इस्तेमाल करो, कि आप जितने बार पेशाब करने जाते हो, यूरिन पास करते हो, उसको पानी से धो के आओ। यही मैंने ब्राह्मण फैमिली में भी देखा हूँ, वो लोग भी बड़ा गुप्तांग को साफ सफाई रखने का बात शास्त्रों में कहा गया है। तो ये सब चीज़ें हमें सीखनी चाहिए, चाहे वो हिंदू धर्म की जो अच्छी चीज़ें हैं, जो मुस्लिम लोगों की भी जो इस्लामिक जो अच्छी चीज़ें हैं, जहाँ अच्छी चीज़ें हैं हमें ज़रूर सीखनी चाहिए। और ख़ास करके जब हम फिजिकल रिलेशनशिप करते हैं वहाँ पे बिल्कुल ध्यान देनी चाहिए कि इमीडिएटली बिफोर द इंटरकोर्स आप अपना और अपने पार्टनर का साफ सफाई पे पूरा ध्यान रखें। उसके बाद अगर इंटरकोर्स हो जाता है, फिजिकल रिलेशनशिप कंप्लीट होता है, तो इमीडिएटली जाके सफाई पे पूरा ध्यान दें, पानी से अच्छे से साफ करें, वहाँ पे आपका जो भी प्रिकॉशंस आप ले सकते हो उसको लें। अगर कोई समस्या है, फिटकिरी पानी से भी अपना गुप्तांग को आप साफ कर सकते हो, हल्दी पानी को छान के उसका डस्ट वगैरह निकाल के उससे भी गुप्तांग को साफ कर सकते हो, उससे इन्फेक्शन दोस्तों नहीं होगा। इसके साथ साथ एडवाइस तो यही करूँगा, बाहर आप ना जाएं, अपने पार्टनर के साथ ही संतुष्ट रहें और पार्टनर का ही ध्यान रखें और वहीं सारी खुशियां हैं। तो वहाँ पे इन्फेक्शन वगैरह का चांसेस दोस्तों बहुत कम रहती है। फिर भी अगर कहीं बाहर गए आप तो आप बिल्कुल वहाँ ध्यान रखें और कंडोम का इस्तेमाल करो और वो भी ध्यान रखो क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए कंडोम, जो कि आपका डैमेज को रोक सके। तो दोस्तों इसके साथ साथ आप बीच में जैसे होता है कई बार सेक्स करते हुए भी वहाँ पे वो फट जाता है तो उससे भी नुकसान होती है, इसलिए क्वालिटी ऑफ कंडोम भी आपको मेंटेन करनी होगी जिससे कि वो बीच में फट ना जाए। नेक्स्ट होता है कि हम ऐसे गलत कामों को अवॉइड ही करें कि हमें बाहर ना जाना पड़े, संतुष्टि अपने घर पे ही है, घर गृहस्थी में ध्यान दें और वक्त के पहले, मैरिज के पहले आप उस चीज़ों पे ना जाएं जहां आपका सेहत दांव में लगता है। दोस्तों जो अच्छी बातें हम सीख सकते हैं ज़रूर सीखें, जो हमें अच्छा लगता है हमारे सेहत के लिए अच्छा है वही हम करें जीवन में। और उसके साथ साथ आखिर में मैं कहना चाहूँगा कि आप मेरी लिखी हुई, मेरी मेहनत की जो किताब है वो आप अपने घर में आज रेफरल इस्तेमाल करें, जिससे कि आपके घर में दवाई आना कम हो जाए, अस्पताल हमारा जाना दोस्तों बंद हो जाए। किसी को ज़्यादा समस्या है व्हाट्सएप कर सकते हो और इस व्यस्तता के अंदर भी जवाब देने को कोशिश करता हूँ, जहाँ जवाब नहीं दे पाता हूँ फिर दोबारा तीन बार कोशिश करो तो जवाब आपको दोस्तों ज़रूर मिलेगा। जो लोग मेरे चाहने वाले विदेश में हो, जो आप मुझे देखते हो समझते हो, उन्हें भी वही सलाह दूंगा कि हमारी 26 घंटे की ट्रेनिंग प्रोग्राम जो पहले आप लोग बाहर से आके यहाँ करते थे वो यहाँ से मंगा के डिजिटल ट्रेनिंग आप वहीं करो, जिससे कि आपको ज़्यादा डॉक्टरों की ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि वहाँ सारी चीज़ें कॉस्टली हो जाती है डॉक्टरों के पास जाना, उनसे सलाह लेना। तो हर सलाह मैंने मेरी किताब में और मेरे ट्रेनिंग सेशन में बताया हूँ, उसका फ़ायदा उठाएं। यहाँ से बाई कोरियर हम आपके पास भेज देंगे। जो इंडिया में है वो तो किताब वगैरह उनको online अमेज़न पे मिलता है, उसका फ़ायदा ज़रूर उठाएं। Thank you very much दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।
दोस्तों, आप सभी के लिए खुशखबरी है, ना ही आपको अस्पताल जाना पड़ेगा, ना ही सर्जरी के लिए जाना पड़ेगा। अपने घर बैठकर आप बड़े से बड़े बीमारियों का इलाज ACUPRESSURE, होम आयुर्वेदा एवं एक्सरसाइज से आप कर सकेंगे। डॉक्टर दरबेश जी ने दो साल की कड़ी मेहनत के बाद इक्यावन बीमारियों के साथ 26 घंटे की होम ट्रीटमेंट एवं ट्रेनिंग आठ DVDs एवं चौसठ जीबी का पेनड्राइव के माध्यम से online अमेज़न पर खरीदने के लिए उपलब्ध है।
My health in my hand English एवं हिंदी किताब इक्यावन तथा 101 बीमारियों के इलाज के साथ online Amazon पे उपलब्ध है। दोस्तों, अब आप बिना दवाई के, बिना अस्पताल जाए घर बैठे अपना इलाज खुद करिए। डायरेक्टली किताब, DVDs तथा पेन ड्राइव पाने के लिए व्हाट्सएप करें इस नंबर पे double eight two double six seven six three zero three. धन्यवाद।